Waris Pathan AIMIM के हमारे साथ जुड़ रहे हैं। Waris Pathan साहब, सेकंड फेज ओवर, क्या दिखाई दे रहा है आपको AIMIM के लिए?
यस सर, देखिए अभी तो टू अर्ली है, लेकिन जो भी मुझे जानकारी मिल रही है हमारे लोगों से वहाँ पर, चाहे अहमदाबाद हो, गोधरा हो, तो वहाँ पर मुझे लग रहा है कि लोगों ने अच्छी तादाद के अंदर वोट दिया है और हमको दुआओं से नवाजा है। अब तो ये बात तो पता चलेगी जब थोड़ा आठ तारीख के दिन ही पूरा हो जाएगा, लेकिन जनता का तहे दिल से शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने असद ओवैसी साहब पे तहे दिल से भरोसा जताया और उनको अच्छी तादाद के अंदर वहाँ से वोट मिले हैं। ऐसा मेरी को जो जानकारी मिली अभी तक उसमें, अब तो आप तो एग्जिट पोल दिखा रहे हो, मैं तो हमारे लोग के साथ डायरेक्ट टच के अंदर हूँ। हाँ, कुछ वोटिंग परसेंटेज कुछ कम हुआ है, लेकिन जहाँ जहाँ हमारे उम्मीदवार थे वहाँ वहाँ पर वोटिंग अच्छा हुआ। अब देखिए, हम तो चौदह सीट पे थे, लड़ने गए थे, चौदह में से एक तो नॉमिनेशन जैसा ही भरा वैसे उसने अपना ज़मीर बेच दिया और कांग्रेस ने उसको खरीद लिया। अब लास्ट में बच गई हमारे पास सिर्फ तेरह सीटें। तेरह सीट के अंदर जो चार सीटें थी उसका पहले चरण के अंदर हो गया और आज जो बची हुई सीटें थी उसके ऊपर हुआ।
अभी तो चिंता आपकी इसके बाद की भी होगी वारिस भाई,
मगर हम लोग जहां जहां भी गए, मैं असद ओवैसी साहब साथ में थे।
इसके बाद की भी चिंता होगी कि जो जीत के आ जाते हैं वो भी आपके साथ बने रहें, अगर आ जाते हैं जीत के तो।
जी जी हाँ, नहीं नहीं, सब बने रहेंगे। <laughs> नहीं नहीं नहीं, सब बने रहेंगे। वो तो अभी जीत के बाद तो कितने सब लोग चले गए, नीतीश कुमार तो सत्ता बना के चले गए, तो क्या कर सकते हैं। महाराष्ट्र के अंदर आप देखो कितने के कितने सारे, पूरा शिवसेना खाली हो गया, भाजपा में चले हो गए। अब ये तो जो इसको ज़मीर की परवाह नहीं है, वो आएगा जाएगा, आना जगह आना जाना लगा रहेगा, एक आएगा दो जाएगा, वो चलेगा। लेकिन यहाँ पर जो चुनाव के अंदर हमने जो देखा है ना सर, मैं और असद ओवैसी साहब, पूरी हमारी टीम साथ में थी, तो काफ़ी लोगों की मोहब्बत हमको दिखी। हम जिस जिस सभाओं में जाते थे लोग सुनते थे, समझते थे, और लोगों को भी कहीं ना कहीं ये फैक्टर नजर आ रहा था सर कि इतने साल हमने कांग्रेस को तीस साल सत्ता दी, लोग दिल जीत, सत्ताईस साल हमने भाजपा को चांस दिया, तो क्यों ना आप AIMIM को चांस दे, एक विकल्प के तौर पे हम गए।
तो आप दिल जीतने के लिए गए हैं कि चुनाव जीतने के लिए?
दिल जीतेंगे तभी तो लोग वोट डालेंगे, भरोसा करके चुनाव जिताएंगे सर। पहले तो दिल जीतना है, लोगों की दुआ लेना है, और हार जीत चलता रहेगा। अब जब दिल जुड़ी गए लोगों से तो आते जाते रहेंगे, वहां पर हमारा कैडर भी तैयार है। मगर यकीन मानिएगा सर आपके वहां पर लोगों ने हमको बहुत अच्छी मोहब्बत से नवाजा। हमारी हर पब्लिक मीटिंग में काफ़ी तादाद में भीड़ रही और गुजरात की जनता का कहीं ना कहीं मुझे समझ में आया कि वो बिल्कुल सोच रहा था कि एक विकल्प मुझे मिले। इतने बरसों से कांग्रेस को वोट दिया मगर कांग्रेस हरा नहीं सकी बीजेपी को, सत्ताईस साल से कांग्रेस नहीं हरा सकी बीजेपी को, तो एक विकल्प के तौर पे लोग असद ओवैसी साहब को हमको देख रहे थे वहां पर, और वो उन्होंने पूरा वोट का जो फ्रेंचाइज है वो इस्तेमाल किया इस वक्त वोट डालने में। ऐसा हमको लगा, क्योंकि देखिए ना सर, विकास भी तो होना चाहिए था। वहां के लोग विकास चाहते थे, मगर एक वोट बैंक ऐसा बन गया था कि नहीं कहाँ जाएगा ये वोट, ये तो कांग्रेस सोच रही थी हमको ही मिलेगा, ये उन्होंने दिल के अंदर एक परसेप्शन तैयार कर दिया था। लेकिन अब कहीं ना कहीं कांग्रेस को भी ये लगने लग गया है कि जो अब काम करेगा वही टिकेगा, और ऐसा लग रहा है लोगों को भी कि अब एक विकल्प आया है तो उसको वोट दो। जैसा नई टीम आती है, नए प्लेयर आते हैं तो कितना अच्छा परफॉर्मेंस होता है, परफॉर्मेंस कंसिस्टेंटली अच्छा होना चाहिए, यही इरादे से लोग हमारे साथ आएंगे।
लेकिन मुझे एक बात बताइए, मैं आपसे एक बड़ा मोटा मोटा सवाल पूछता हूं।